आवे सलामालेक्म ग्लाइक वेल्कम बेक आज की वीडियो सेटिंग आउट के बारे में है लास्ट वीडियो में हमें हमने सेटिंग आउट देखा था और इन लाइन को हमने डिफरेंट इंटर्वल पर लिया थाメ Osman और उनके सब के station जो है वो different थे तो आज की जो वीडियो है वो हम station wise कैसे setting out को export कर सकते हैं और बाद में use कर सकते हैं इसमें हम वही देखे हैं यहां पर 3D view में आप लोग देख सकते हैं यहां पर station wise pointer show हो रहे हैं आप लोग को और इसको भी मैं थोड़ा सा zoom करके दिखा देता ह हूँ आप लोग को के यहां पर हमारे sample line पर यह point number wise point जो है वो show हो रहे हैं जैसे 138-39 है ओके यहां से अगर आप देखें तो यह एक sequence में चलते आ रहे हैं हमारे point ठीक है किसी भी station पर देख लें आप ठीक है तो यह आपको एक sequence में number wise point मिलेंगे ओके तो इस वीडियो में हम कुछ list का भी use करूंगा तो वीडियो को एंड तक देखिए बगार skip किये हुए वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग उसे request है कि अगर आप channel पर नए हैं तो आप channel को subscribe जरूर करें और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो इसको like जरूर करें और दोस्तों के सा हो सके जो channel पर नहीं है और comment section में अपनी राय जरूर दिया करें कि वीडियो आपको कैसा लगा है तो मैं वीडियो स्टार्ट करता हूं इसके लिए मेरे पास ये file मैंने अलरडी बनाई हुई है ठीक है इसमें ये alignment है ये जो प्लाट की boundary है उसी को मैंने cut area में जो आ रही है boundary उसको मैंने trim किया हुए यहां पर तो फिल के लिए जो है अगर required हुई वीडियो अगर किसी ने comment में बताया कि फिल के लिए भी required है तो मैं उस पर भी वीडियो बना दूँगा same video तो मैं start करता हूं यहां पर हमारे पास एक alignment है ओके और इस alignment पर अभी हमें sample line पर अपने point चा okay यहां पर मैं by station range ले ला हूं इसको और सिर्फ मुझे right side में चाहिए तो left में मैंने width 0 रखी है और right में मैंने इसको 50 meter रखा है ताके मेरी जो surface है वो सारी इसमें आ जाए और start और end में मैंने इसको true रखा है और इसको मैं just okay करता हूं तो sample line आप लोग देख सकते हैं यहां पर sample line create हो गई है ठीक है यह sample line तो यहां पर आपелस सकते हैं यहां पर कुछ overlapping है sample line में तो इन sample line को आपने क्या करना है आपने इन sample line को यहां से right click करना है select similar करना है और यहां से आपने इसको copy करना है और new file में आपने paste कर देना है इसको और इस boundary को यह वाली जो boundary है तो मैंने आलड़ी इसको करके रखा है ताके आप लोगं का ज्यादा time ना लूम है तो यहां पे आप लोग देख सकते हैं यहां पे जब आप उसको आपके paste करेंगे तो आपने extreme की command देनी है और extreme की command क्या बरख करते है वो last video में हम देख चुके हैं तो यहां पे आपने extreme की command देनी है इस boundary को select करना है और इसके outside में आपने click कर देना है तो यह सारी sample line जो है यह trim हो जाएंगी याद रहे कि इन sample line को आपने दो दफा अप्रूट करना है ताके यह polyline में convert हो जाए तो जब यह extrude हो जाएंगी और trim हो जाएंगी पर draw नहीं हुए ओके यहां पर मैं कुछ list मैंने जैसे आपको बताया कुछ list मैं यूज करने वाला हूं ठीक है यहां पर interline की list है already काफी वीडियो में मैं इसको share कर चुका हूँ तो यहां पर मैं इसके command देता हूं interline ओके और यहां पर मैं इसको select करता हूं राइट क्लिक करता हूं तो यहां पर हमारे जो required point है वो create होना start हो जाएंगे यह point हमारे create होना start हो गए है आप लोग देख सकते हैं screen पर जैसे जैसे वो draw हो रहे है वो वैसे वैसे appear हो रहे है point हमारे draw हो गए है ठीक है यहां पर मैंने simple क्या करना है इन point को एक point को क्लिक करना है ओके यहां पर देखने है अगर कोई extra point है तो आप delete कर दें ओके select similar ओके यहां से मैं simple इसको copy कि command देता हूं और इस file में हमें चाहिए इस वाले में यहां पर अगर sample line आप रखना चाहें तो रख सकते हैं वही जो ट्रिम वाले उनको copy करके यहां पर ले आए हैं आप ठीक है मैं दिखा दूँगा आप लोगों को फिल हाल मुझे यह नहीं चाहिए तो मैं इनको delete कर देता हूं ओके यह delete हो गया है और यहां पर लाके मैं इसको यह जो point थे इनको मैं दबारा कर लेता हूं copy copy इस file में लाक मैंने just in को paste करना है paste with the original coordinate तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह point इस file में आ गए है अभी in point को हमने civil 3D point में convert करना है तो उसके लिए आपने pointer creation टूल लेना है यहां से आप देखने point creation में सारी जो चीज़ें वो आटोमेटिक पर होनी चाहिए और यहां पर आप कोई description रखना चाहें तो रख सकते हैं मैंने cut area रखा इसमें यहां पर identity station अगर आपने चेक करना है तो करने नहीं करना तो भी ठीक है इसको हमने यह identity हमने बाद में change कर देनी है इसकी ओके तो यहां पर अभी जो है convert autocad point जो है यह आपने लेना है option और यहां से आपने यह window drag करनी है कि ताकर सारे point आपके इसमें आ जाएं तो यह point जो है अभी civil 3D point में convert होना start हो गया है यह जो yellow आप देख रहे हैं स्क्रीन पर point यह भी हमारे civil 3D point है तो यहां पर मैं किसी एक को select करता हूं और select similar करता हूं और इनके हम property चेक कर लेते हैं कि यह point क्या show कर रहे हैं तो यह एक ही group में है किसी एक से right click करें और point group property चेक करें तो यहां पर आप देखें point list में तो यहां पर point elevation में 00 है ठीक है क्यूंकि हमने वहां से यह 2D point create किये थे तो मैं just screen में से किसी एक को select करता हूं select similar यह सारे point select हो गए है और इनको मैं भी थोड़ा सा zoom out करता हूं और यहां से right click करके elevation from surface elevation आप 3D में देख सकते हैं ठीक है जैसे मैंने elevation from surface की है तो यहां पर हमारे पास यह एक ही surface है okay करता हूं तो आप पर देखेंगे 3D view में भी यह update हो जाएंगे आप लोग देख सकते हैं सारे point अपने अपनी जगा पे 3D view में आ गया है तो अभी रहेगी इसकी point report तो point report हम कैसे लेंगे वो भी देखेंगे tool box यहां पर point है point यहां पर station offset एक तो हमें चाहिए तो सबसे पहले हम यही वाली जो report है तहीं है कि हमें देख सकते हैं कि हमारे पास जो है यहां पर बहुत ज़्यादा point है तो यह report हमें नहीं चाहिए तो सबसे पहले हमने क्या करना है हमने इनको station wise जो है वो देखना है आप यहाँ पे देखने तो यह 4, 4, 4, 9 जबके यह 4, 7 है तो हमें station wise जे चाहिए तो उसके लिए मैंने आपको बताया कि मेरे पास list है मैं इनको कैसे renumber कर सकता हूँ तो यहाँ पे मेरे पास यह 3 list है यह 3 list है मैं इनको load करता हूँ close यहाँ पे हमारे पास जो line है ठीक है इस पे सबसे पहले हमने polyline extract करनी है तो उसके लिए मेरे पास यह test align की command है polyline की जो command ही मैंने इस alignment पे click किया है तो इसकी यह polyline extract हो गई है यह हमारा path है जिसके perpendicular हमने point re-number करने है तो अभी यहाँ पे दूसरी command है A double L double A zero one मैंने इस command को लिया है यहाँ पे यह load हो रही है और अभी हमने अपना path सेलेक्ट करना है तो यह alignment हमारा path है इसके यह polyline हमने select कर ली और यहाँ पे अभी हमने यह drag किया इसको window को और right click कर दिया यहाँ पे हमारे point जो है वो रही number होना start हो गए तो यहाँ पे अभी आप लोग देखेंगे ठीक है यहाँ पे 133, 134, 135, 136 ओके 137 अगर आप यह देखना चाहें कि sample line के distance पे भी आये हैं या नहीं है तो मैं यहाँ से यह sample line है वो भी इसके आपको करकर दिखा देता हूं वैसे उसमें time जाएगा तो मैं रहने देता हूं ठीक है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं यह number wise जो section wise यह point हमारे जो हैं वो sort हो गए हैं आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे यह last का point है फिर वो point है next वाला bench का वो boundary है brewery और यह जैसे जैसे bench पे और बरम पे point है वो सारे create हो गए हैं तो अभी हम इसकी report ले लेते हैं उस report लेने से पहले हम इन point को number चेक कर लेते हैं कि यह कहां तक हैं इसमें अगर आप देखें तो यहाँ पे 815 तक हमारा जो है last number है ओके तो 815 तक last number है हमारा ओके तो सबसे पहले हम station offset ले लेते हैं execute यहाँ पे अगर आप देखें station offset यहाँ पे हमारी alignment की यहाँ पे हमें जो point है हमारे 815 शो हो रहे हैं तो मैं इस पे create report पे click करता हूँ port हमारी create होना start होगी है यह report है तो के यहाँ पे आप देख सकते है पहला station zero है तो zero पे यह offset है फिर five पे है तो उसका point 43 है जैसे जैसे हमारी range बढ़ेगी वैसे वैसे यह जो out of range आप देख रहे हैं यह वही cornish के point है तो no problem हमें मलूम है कि यह कौन से point है इनको हमा Excel में easily जो है वो कर लेंगे यहाँ पे मैं इसको paste करता हूँ ओके यहाँ पे जो extra data है उसको मैं delete कर रहा हूँ ओके यह description आगी इसके साथ ओके ठीक हो गया उसके बाद हमें दूसरी report चाहिए तो दूसरी report के लिए हमारे पास क्या चीज़ है यहाँ पे जो है हमारे point है यह अभी number 1 से 815 है तो यहाँ पे जो prospector tab है यहाँ पे मैंने point group create किया है यहाँ पे यह अभी बिल्कुल empty है आप लोग देख सकते हैं इसमें कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे मैं इन पे include करता हूँ point 1 से 815 मैं apply करता हूँ और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं अभी हार चीज़ इसमें update होके आ गई है और अभी इस point group को मैंने export करना है इस पे मैं यह path है मेरा मैं इसको open करता हूँ और इसका फार्मेट है point इस्टिंग नर्दिंग जड़ है यस तो point हमारे जो है वो export हो गए है अभी मैं point को जो है वो यहाँ से आप लोग को दिखाता हूँ ठीक है यह point हमारे जो है वो नर्दिंग इस्टिंग के इसाब से यहाँ पे आ गए है ओके quantum हमारे आ गए है मैं इनको open करता हूँ तो w यह cold file है यहाँ पे export destination points csv open okay तो यह point हमारे export हो गए है अभी देखते हैं हम लोग के यह आया है यह अभी file मैंने create की points तो यह point हमारे अभी यह इसमें यह आप लोग देख सकते हैं 815 जो है वो हमारे point इसमें export हो गए है तो अभी in point को जो है वो मैंने तूसी file में लेके जाना है point is not है इसका ओके जो format है तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं यह 14 है आप यहां से इसका elevation जो है वो match करके किसी भी point का आप यहां से देख सकते हैं 158-388 158-388 तो यहां पर यह जो description है ठीक है यह जो description है इसको मैं end में ले जाता हूं यह point elevation यहां पर नहीं चाहिए हमें ओके यह description को मैं end में ले जाता हूं ओके और यह जो है point number हमें नहीं चाहिए ओके यह इस्टिंग है नोर्दिंग एलिवेशन तो आप लोग देख सकते हैं यहां पर हमारी जो है point report भी बन गई है और यह station wise है इसको start करने की कोई जुरूरत नहीं है ठीक है तो यह वाले point है यह हमारे सब्सक्राइब करके देख सकते हैं यह हमारे सारे point जो है वह बन गए है तो यह setting out के बारे में video की उमीद है आप लोगों को पसंद आई होगी वीडियो अगर अच्छा लगा तो इसको like करें शेयर करें और comment section में अपनी राह जरूर देंक्स वर वाचिंग अलापिस